नमस्कार दोस्तों SOP schedule of power establishment का जो है हमारा पार्ट एफ एस्टेब्लिशमेंट से रिलेटेड जो भी अथॉरिटी को पावर दिया हुआ, किस किस अथॉरिटी को किस सब्जेक्ट में क्या पावर दिया उसके हम बात कर रहे हैं। मैं पार्ट थ्री आज बना रहा हूँ। पार्ट वन और पार्ट टू ऑलरेडी बना चुका हूँ। जो ने, जिस लोगों ने नहीं देखा है पार्ट वन पार्ट टू उनसे आग्रह करता हूँ पहले वो देख ले। पार्ट वन से स्टार्ट करेंगे तो चीजें अच्छी से समझ में आएगी। तो पार्ट टू तक मैं 12 पॉइंट कवर कर चुका हूँ। नॉन गजिटेड का हम कर रहे हैं, गजिटेड का हम बाद में करेंगे। एस्टेब्लिशमेंट मैटर्स पे जो हमारी एसओपी है। सीरियल नंबर थर्टीन में कहा गया है sanction of investigation of claims of arrears of pay and allowances, यानी कि जो भी पुरानी पे के जो एरियर्स हैं, Allowances के अलाउंस, कई लोग मैंने देखा चिल्ड्रन इंश्योरेंस क्लेम नहीं करते, टीए होते हैं, ओवर टाइम का अलाउंस जनरली बहुत बाद में आता है, कई लोग तो वो क्लेम नहीं कर पाते, बाद में करते हैं। जो भी आपका पुराना कोई पे है, एरियर्स है पे का और Allowances का, उसको आपको क्लेम करना है। तो उसके बारे में क्या पावर दिया है बता दूं इसमें कि इसमें जेजी, सीनियर स्केल और एसपीओ जो पावर दिया गया है सीनियर स्केल को, वो आपको up to claim up to three years, तीन साल के अंदर अगर क्लेम कर लेते हैं तो आपको पूरा मिल जाएगा, आपको जेजी को पावर दिया हुआ है। उसके बाद मान लीजिए तीन साल से पुराना है, तो पुराना अगर तीन साल से पुराना, जैसे अभी 2024 चल रहा है तो 2021 से लेके अभी 24 में तीन साल हो जाता है, 21 से पहले का है 2020 का मान लीजिए 2018 का है, तो फिर जेजी को पावर नहीं है उसमें। तो फिर जाएगा मामला डीआरएम, एडीआरएम, सीडब्ल्यूएम यानी एसएसजी ग्रेड ऑफिसर के जाएगा। उसमें कहा गया है, इसमें भी यही पावर दिया है, claims up to three years तो वो कर ही सकते हैं जैसे जेजी कर सकते हैं, लेकिन उसके पहले का जो क्लेम है 2020 का, 21 का या 18 का, 15 का, 10 का, तो मैक्सिमम पावर सिर्फ दस हजार रुपये तक का ही है। जो भी अमाउंट मान लीजिए एक लाख रुपए का एरियर्स बनता है आपका, तो एक लाख में सिर्फ दस हजार जो है वो डीआरएम एडीआरएम सैंक्शन कर सकते हैं और बाकी नब्बे हजार के लिए रेलवे बोर्ड जाएगा। ये अभी रिमार्क्स कॉलम में बताऊंगा। सिमिलरली हेडक्वार्टर तक में भी पावर सेम डीआरएम एडीआरएम वाला ये दस हजार रुपये, यानी थ्री इयर्स तक तो पूरा पावर दिया हुआ है पीसीपीओ सीपीओ एडम को, और उसके आगे उनको भी सिर्फ दस हजार का ही पावर दिया है, तीन साल से ऊपर का एरियर है। तो ये बता दूं आपको, इसलिए आप कोशिश कीजिए कि जो भी आपका पेमेंट है वो आप टाइमली क्लेम कर लें। More than three years, up to three years भी क्लेम कर लेते हैं तो पावर जेजी तक है, बहुत आगे नहीं जाना पड़ेगा। उसके बाद फिर सिर्फ दस हजार का मामला है तो उसके लिए लंबी प्रोसेस हो जाती है, तो अकाउंट्स वेट होता है। अगर मान लीजिए हेडक्वार्टर भेजोगे तो हेडक्वार्टर का अकाउंट्स, यहाँ का अकाउंट्स, काफी सारा लंबा प्रोसेस होता है। तो बेटर ये है कि आप तीन साल के अंदर क्लेम कर लें, टाइमली क्लेम कर ले ज्यादा बेटर है। कोई भी चीज को टाइमली क्लेम करना चाहिए, जल्दी लग जाता है। रिमार्क्स में कहा गया फाइनेंस कंकरेंस, कोई भी एरियर्स क्लेम, जैसे आपको मालूम है कि तीन महीने से ज्यादा पुराना होता है तो ऐसे एरियर्स क्लेम लगता है, उसमें आपको फाइनेंस कंकरेंस की आवश्यकता होती है। In case of claim for period beyond three years exceed ten thousand rupees, उसमें मैंने बता ही चुका आपको।
The power to sanction claims of arrears under column three four five is limited to less than three years. Less than three years का मामला जो है वो यहाँ तक कि जितना भी बताया हुआ है लेस देन थ्री इयर्स के लिए बताया हुआ है। Sanction of railway board is required for balance amount that is portion beyond three years. यानी अप टू थ्री इयर्स जो है वो आपको पूरा मिल जाएगा और थ्री इयर्स के बाद है तो आप सिर्फ टेन थाउजेंड जो है डिवीजन में डीआरएम एडीआरएम को दिया हुआ है, सीडब्ल्यूएम को और हेडक्वार्टर में पीसीपी और सीपीओ को दिया हुआ है, जो दस हजार का उसके ऊपर का जो रिमेनिंग अमाउंट है जितना भी है वो आपको रेलवे बोर्ड भेजना पड़ेगा। From the date of its become it become due as per para 1004, एक हजार चार और एक हजार पांच IRM shall constitute the as a date of administrative order issued pursuant to the direction oblique order of the court, tribunal, etc., or the date of administrative order issued permanent pursuant to the decision of competent authority on a representation on a representation received from the affected employee or his or ये आगे मैं बताता हूँ representation etcetera as the case may be leading to the arising of claim. ये बहुत समझने की बात है कि एरियर्स क्लेम है पुराना तीन साल से अधिक पुराना है नहीं है, उसमें काफी कंफ्यूजन होता है। मान लीजिए कोई कर्मचारी है उसको 2000 अभी 2024 चल रहा है, माने 2015 से उसको MSOP मिला है, 2018 से मिला जो कि तीन साल से पहले है, या कोई प्रमोशन उसको मैंने बताया परफॉर्मा प्रमोशन दिया, हालांकि परफॉर्मा प्रमोशन एरियर्स नहीं मिलता है, लेकिन कोई भी प्रमोशन जो मामला कोई पुराना जो कोई क्लेम बनता उसका है, या रिस्ट्रक्चरिंग कई बार मान लीजिए उसको बैक डेट से मिला, आ, कुछ मामले में होता है कि कोई डिस्प्यूट की वजह से, सीनियरिटी डिस्प्यूट की वजह से, किसी वजह से जो रिस्ट्रक्चरिंग में होगा वो तो वहां तो एरियर्स मिलेगा। नॉर्मल प्रमोशन हम देते हैं, परफॉर्म प्रमोशन, वहां एरियर्स नहीं मिलता, लेकिन रिस्ट्रक्चरिंग में भी मेरे पास मुझे एग्जांपल है जिसमें पांच साल दस साल बाद मिले हुए हैं, क्योंकि रिस्ट्रक्चरिंग में कंडीशन थी कि आपको post equal matching surrender matching surrender चाहिए देना आपको, तो कई बार डिवीजन के पास होता नहीं, वो करते करते एक अहमदाबाद का मुझे केस है जहां इंजीनियरिंग को काफी साल बाद दिया है, क्योंकि पहले एग्री नहीं हो रहे थे पोस्ट सरेंडर करने के लिए, तो कई बार मामले में काफी लेट हो जाता है। तो इसमें कईयों को डाउट है कि मान लीजिए कोई पंद्रह से किसी को देना है और भाई अभी नौ साल हो गया, ये आपको नहीं मिलेगा, आपको तीन साल से ज्यादा। तो इसमें जो मेरा इंटरप्रिटेशन मैं कर दूं और जो रेलवे बोर्ड के एक लेटर भी निकला था रिसेंटली, मेरे पास नहीं है, लेकिन इसमें जो लिखा हुआ उससे बात समझ आती है कि कोई भी क्लेम को पुराना क्लेम कब माना जाएगा, पुराना क्लेम तब माना जाएगा माने जो कर्मचारी का प्रमोशन ऑर्डर है या ज्वाइनिंग है वो अगर 2015 से का ऑर्डर है मान लीजिए, और वो आज क्लेम कर रहा है, ऑर्डर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर जो है प्रशासनिक आदेश जो 2015 के, तो ये पुराना ऑर्डर माना जाएगा। लेकिन किसी कर्मचारी का उसके रिप्रेजेंटेशन पे या यूनियन ने आइटम लिया हुआ है या कोर्ट के आर्डर से, किसी भी आर्डर से अगर उसका जो बेनिफिट है उसका आदेश आज निकाला है, 2024 में निकाला है और बेनिफिट दिया है 2015 से ही, तो उसको पुराना क्लेम नहीं माना जाएगा। क्लेम पुराना कब माना जाएगा कि जिस तारीख से आदेश जारी हुए, मान लीजिए 2015 से किसी को बेनिफिट दिया है, आदेश अभी जुलाई 2024 में हुए हैं, तो जुलाई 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 2024 से भी तीन साल काउंट करेंगे, यानी 24 और तीस सत्ताईस। तो जुलाई 27 के बाद अगर क्लेम करता है 2015 वाला, तब वो डिले होगा। लेकिन अगर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर आज मिल रहे हैं तो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर निकलने के तीन साल के अंदर वो क्लेम करेगा तो उसको डिले नहीं माना जाएगा। क्लेम कब का है ये आपको नहीं देखना है। क्लेम कर, जो बनता है किसी भी कर्मचारी को जो भी बेनिफिट मिलता है, प्रमोशन एरियर्स जो भी है, किसी न किसी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के ऊपर ही उसका क्लेम बनेगा। जो अकाउंट्स में जो जाएगा वेट के लिए, तो वो एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के ऊपर ही डी ऑर्डर बनता है। तो वो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर कब निकला उसकी डेट से विद इन थ्री इयर्स अगर क्लेम होता है तो वहां जरूरत नहीं, उसको डिले क्लेम नहीं माना जाएगा। और उसके अगर एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर के ऑर्डर से भी तीन साल बाद होता है तो उसको डिले माना जाएगा। इसके हिसाब से ये मेरा इंटरप्रिटेशन है। इसके ऊपर एक रेलवे बोर्ड ने काफी अच्छा क्लियरिफाई लेटर भी निकाला था, वो अभी राइटली मेरे पास कनेक्ट नहीं कर पा रहा हूँ समय के अभाव होने की वजह से। बाकी इसमें रेलवे बोर्ड ने क्लियर एक ऑर्डर निकाला था, अगर वो किसी पास हो तो मुझे भेजिएगा, उस पर एक स्पेसिफिक मैं एक वीडियो बनाऊंगा, छोटा सा बनेगा ताकि लोगों को, काफी लोगों को फायदा हो उसमें। इसके बाद अगला कोई पॉइंट है इसमें फोर्टी नंबर का, confirmation of non gazetted staff. तो मैं बता दूं कंफर्मेशन क्या होता है। जैसे कि आपको मालूम है कोई भी कर्मचारी रेलवे में नया नया ज्वाइन करता है तो प्रोबेशन पीरियड उसका दो साल का होता है, चौबीस महीने का। और एक बार कर्मचारी ने रेलवे में ज्वाइन कर लिया और काम करता है, फिर इसको टाइम टू टाइम जो रेगुलर प्रमोशन मिलता है। तो प्रमोशन के बाद किसी जमाने में दो साल का हुआ करता था, लेकिन अभी प्रमोशन में सिर्फ बारह महीने का ही प्रोबेशन पीरियड होता है। यानी इनिशियल रिक्रूटमेंट में चौबीस महीने का, यानी एक साल का, सॉरी दो साल का, और प्रमोशन के बाद आपको प्रोबेशन पीरियड होता है एक साल का। तो अगर प्रोबेशन पीरियड प्रमोशन में कंप्लीट करने से पहले ही आप ट्रांसफर में, inter rail transfer, mutual transfer में चले जाते हैं लोअर में, तो फिर आपको पे प्रोटेक्शन नहीं मिलता है। एक क्वेश्चन कई लोग मेरे को पूछ रहे हैं, बता दूं, म्यूचुअल ट्रांसफर में अगर सेम ग्रेड में ट्रांसफर ले रहे हैं, मान लीजिए कोई आदमी 42 में था स्टेशन मास्टर और 46 में गए, दोनों दोनों 46 में गए, वहां उनको सिर्फ छह महीने हुए दोनों को, लगभग एक को छह महीने हुए, एक को आठ महीने हुए, और वो ट्रांसफर में जाते हैं। तो कई लोग क्वेश्चन पूछ रहे हैं कि सर हमारे को पे प्रोटेक्शन मिलेगा कि नहीं मिलेगा। तो आप सेम ग्रेड में जब जा रहे हैं तो कभी भी आपको पे प्रोटेक्शन की चिंता नहीं करनी, आपको पे प्रोटेक्ट देगा। पे प्रोटेक्शन की बात जहां आती है जब आप हायर से लोअर में जाते हैं, यानी लेवल सिक्स से लेवल फाइव में जा रहे हैं, या फाइव से फोर में जा रहे हैं, या फाइव से आपको टू में जा रहे हैं, जब आप जिस लेवल में काम कर रहे हैं उसके निचले लेवल में जब आप आते हो तो आपकी पे प्रोटेक्शन की बात होती है। अगर सेम लेवल में जाते हैं, चाहे इंटर रेलवे ऑन रिक्वेस्ट में भी आप सेम में जा रहे हो आप, या म्यूचुअल में भी सेम में जा रहे हैं, तो वहां पे प्रोटेक्शन की बात की जरूरत है नहीं। आप लेवल छोड़ नहीं रहे, कम में जा रहे, कम जब जाओगे तब आपको पे प्रोटेक्शन आएगा। तो अब ये बात कर रहा हूँ कंफर्मेशन की, तो मैं बता दूं इसमें एक मास्टर सर्कुलर भी कभी मौका मिला तो उस वीडियो बनाऊंगा मैं। तो पुराने जो नियम है उसके हिसाब से जैसे ही कोई कर्मचारी इनिशियल रिक्रूटमेंट के बाद दो साल पूरा होता है, दो साल तक वो प्रोबेशन पीरियड में रहेगा फिर से, और उसके बाद वो कंफर्म होगा रेलवे में, दो साल तक उसको हम परमानेंट रेगुलर एम्प्लॉय नहीं मानेंगे उसको। तो उसके बाद एक कंफर्मेशन के ऑर्डर निकालने हैं सभी जगह से। वो जनरली मैंने अभी देखा नहीं हाल फिलहाल में पिछले कई सालों से कि कहीं से निकलता है, लेकिन ये रूल है और अभी भी ये स्टैंड गुड रूल है, ऐसा नहीं कि रूल बंद हो गया, अभी भी मास्टर सर्कुलर दो हजार उन्नीस में निकला है, तो ये अभी भी लागू है, रूल है, तो निकालना चाहिए। तो उसके लिए सक्षम अधिकारी कौन है, तो इसमें यह कहा गया JG senior scale junior scale assistant officer full power in respect of staff to whom they have power to make appointment. मतलब ये वही बात आ गई कि जो भी कर्मचारी आ रहा है लेवल वन से लेवल सेवन तक जो बंदे आ रहे हैं, उसका जो अपॉइंटिंग अथॉरिटी होता है, he is the competent authority for confirmation of the non gazetted. यानी जो अपॉइंटिंग अथॉरिटी का मतलब क्या हुआ, जूनियर स्केल जो ऑफिसर होंगे वो लेवल वन एंड आर्टिजन में लेवल टू के लिए अपॉइंटिंग अथॉरिटी वो कंफर्मेशन देंगे। सीनियर स्केल ऑफिसर जो होंगे वो लेवल वन से लेवल फाइव तक के जो कर्मचारी उनको कंफर्मेशन के आदेश दे निकाल सकते हैं। और जेजी जो होंगे वो सभी कर्मचारी जो उनके अंडर काम करते हैं उसके लिए सक्षम अधिकारी रहेंगे। फाइनेंस कंकरेंस की इसकी आवश्यकता नहीं है। क्वेश्चन नंबर सॉरी अगला है पॉइंट नंबर पंद्रह है to order deduction from gratuity on account of government dues. कई बार कई लोगों का जैसा आपको मालूम है कि रिटायर के टाइम पे कई सारा ओवर पेमेंट निकलता है, रिकवरी बनती है रेलवे से, तो रिकवरी जनरली ग्रेजुटी से ही रिकवरी की जाती है। तो उसमें पावर दिए हैं JG senior scale junior scale, नहीं जूनियर स्केल ऑफिसर के अप्रूवल से भी रिकवरी की जा सकती है। अकाउंट वेटिंग इसमें नेसेसरी बताया हुआ है। पॉइंट नंबर सिक्सटीन है to waive irrecoverable amount overdone by non gazetted railway servant which have been deducted within one year. कोई भी पेमेंट किसी कर्मचारी को अगर वो गलती से हो गया ओवर पेमेंट, इसमें मैं एक जरा दिखा दूं, नाना प्यारा यहाँ दिखाया हुआ है one zero one three to one zero one nine, ये हमारा चैप्टर टेन है और इसके अंदर मैं बता दूंगा वन जीरो वन थ्री ये है। All uh, recovery of overpayment, all personal claim will normally be checked finally within one year from the date of payment, and if, if within this period of amount is discovered to have been paid erroneously through an oversight in the accounts officer, not due to wrong interpretation of the rule, order it will only be recovered. यानी कोई भी पेमेंट रेलवे में होता है तो उसकी एक प्री चेक होता है और एक पोस्ट चेक होता है रेलवे में अकाउंट्स में। कुछ पेमेंट जो होते हैं पहले चेक करने के बाद ही लगते हैं और कुछ में क्या होता है कि अर्जेंसी होती है, जो टाइम के समय का अभाव होता है तो वो पहले लगाते हैं, उसके बाद पोस्ट चेक होता है। तो इसमें कहा गया है कि जो पोस्ट चेक वाले मामले हैं किसी में प्री चेक भी होना होता है लेकिन शायद की वजह से नहीं कर पाए, तो अगर आपको विद इन वन वन ईयर के अंदर आपको मालूम चलता है कि ये गलत पेमेंट हो गया है, इसको रिकवरी करना है, उसके लिए जो पावर है उसके उस उस अमाउंट को रिकवर करने वाले अमाउंट को वेव ऑफ यानी माफ करना है, तो जेजी को कोई पावर नहीं है। और एसएजी इसमें बताया हुआ है कि उसको एक हजार रुपये तक को माफ कर सकते हैं और ये जो है पीएचडी को एक हजार रुपये बताया हुआ है। और कंडीशन इसमें जो बताई है वो बताई है आईआरएम का वॉल्यूम वन का पैरा जो है एक हजार तेरह से लेकर एक हजार उन्नीस यानी one zero one three to one zero one nine is to be followed. इसमें भी वेव करने के लिए भी period prior concurrence of finance business, कोई भी पेमेंट से रिलेटेड जो मामला होता है तो उसमें फाइनेंस का इन्वॉल्वमेंट होता है। बिना फाइनेंस के कंकरेंस से हम कोई भी फाइनेंशियल मैटर को डील नहीं कर सकते। हर जगह जहां भी फाइनेंस इन्वॉल्व होता है, पैसा इन्वॉल्व होता है, आपको फाइनेंस को कंकरेंस लेना ही है। ये एक जनरल रूल है।
इसके बाद to waive off recoveries of amount overdrawn by non gazetted railway servant which have been detected after one year जो और पेमेंट हो गया था, जिसको विद इन वन ईयर डिटेक्ट किए, उसके लिए अभी बता दिया। और वही मामला अगर एक साल के बाद आता है, पता चलता है कि ओवर पेमेंट हो गया है, उसको वेव ऑफ़ करना यानी माफ़ करना उस पैसे को। तो जेजी को एक हज़ार रुपये का है ईच केस में, हर मामले में एक हज़ार रुपये जेजी के पास पावर दिया हुआ है। डीआरएम एडीआरएम एसएजी को पूरा पावर है माफ़ करने के लिए जितना भी अमाउंट है, और पीएचओडी जो है सीएचओडी कोऑर्डिनेटिव एचओडी और एचओडी जो भी है, उनको भी पूरा पावर है माफ़ करने के लिए। कंडीशन वापस वही रहेगी 1013 टू 1019 जो आईआरएम वॉल्यूम वन का जो पैरा है, उसको आप जितने भी उसमें रूल्स लिखे हैं, वो कंडीशन को फुलफिल करना है और प्रायर कंकरेंस फाइनेंस की कंकरेंस प्रायर लेना ज़रूरी है इसमें भी। तो सत्रह नंबर हमारा हो गया। अठारह नंबर हम चलेंगे retention of railway quarter. Railway quarter retention के ऊपर मास्टर सर्कुलर में मैं कुछ वीडियो बना चुका हूँ, वो आप देख सकते हैं डिटेल में क्या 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 होता है रिटेंशन Railway Quarter. अब परमिशन किसको है, उसमें मैंने शायद बताया हुआ, वैसे तो एसओपी उसमें भी मैंने बताई थी, दोबारा मैं रिपीट कर देता हूँ। ट्रांसफ़र के मामले में on transfer from one station to another station within same railway एक ही रेलवे में एक स्टेशन से दूसरे स्टेशन में जब ट्रांसफ़र होता है तो मकान रोकना पड़ता है। फैमिली को कई बार आदमी इमीडिएट शिफ्ट नहीं कर पाता है, बच्चों के पढ़ाई चल रही होती है तो फ़र्स्ट टू मंथ्स जो होती है, जैसे भी आपको मालूम है ट्रांसफ़र के मामले में फ़र्स्ट टू मंथ्स जो होता है plus first two plus six होता है जनरली ट्रांसफ़र के मामले में। तो फ़र्स्ट टू मंथ्स जो जेजी सीनियर्स के अगर इंचार्ज हैं वहाँ पर, उनको पूरा पावर दिया है नॉर्मल रेंट में, जो स्टाफ उनके अंडर में काम करते हैं, उनको पावर दिया है जेजी को, और एसएजी को भी दिया हुआ है एचओडी को भी दिया हुआ है। तो जनरली हम जेजी से करते हैं। और अगर एम्प्लॉय जो है ग्रुप डी स्टाफ है तो ग्रुप डी के लिए जूनियर स्केल ऑफिसर भी दो महीने के लिए मकान रोकने की अनुमति दे सकते हैं, ये बताया गया इसमें। दो महीने के बाद की बात बताइए तो इसमें बता दूँ बियॉन्ड टू मंथ्स में जो है जेजी को पावर नहीं दिया गया है, तो अप टू टू मंथ्स जो है जेजी अप्रूवल देते हैं, और जैसे दो महीने के बाद अगर फर्दर सिक्स मंथ का भी रूल है तो उसके लिए फिर आपको एडीआरएम डीआरएम के पास जाना पड़ेगा, एसएजी ऑफिसर के जो भी आपके अवेलेबल है। तो इसमें लिखा है full power full power on payment of double the licence fee rent till the end of economic session public sickness of spouse. तो अभी सिकनेस का जो ग्राउंड था रेलवे ने खत्म कर दिया, अभी सिंपल कर दिया, ये पूरा हटा दिया है। जो रेलवे बोर्ड का 2020 का सर्कुलर जो मैंने अपने वीडियो में बताया हुआ है, जिस मास्टर सर्कुलर के अंदर कि कोई भी कर्मचारी होता है वो अब इजीली अपना मकान ट्रांसफ़र के ऊपर टू प्लस सिक्स मंथ रोक सकता है। टू प्लस सिक्स का मतलब आठ महीने तक रोक सकता है विदाउट एनी रीजन। उसमें पहले दो महीने जो होगा उसका नॉर्मल रेंट लगेगा और बाकी के जो छह महीने होंगे वो डबल द नॉर्मल रेंट, जो भी नॉर्मल रेंट है उसका दुगना लगेगा, अमाउंट लगेगा। मान लीजिए नॉर्मल रेंट आपका सौ रुपया है तो दो सौ रुपये लगेगा। लेकिन अगर किसी कर्मचारी को मान लीजिए छह महीने से भी, सॉरी आठ महीने, टू प्लस सिक्स, आठ महीने से भी ज्यादा जरूरत है तो वो सिर्फ एजुकेशन ग्राउंड पे मिलेगा। बच्चा अगर पढ़ रहा है उसका और आठ महीने के बाद भी उसका सेशन, मान लीजिए किसी का ट्रांसफर आपका जुलाई में हुआ, जुलाई में सेशन स्टार्ट होता है, तो सेशन अगर मान लीजिए उसका अप्रैल में खत्म होता है तो सेशन खत्म होने के प्लस फिफ्टीन डेज, और अगर मई में खत्म होता है तो मई का लास्ट एग्जाम जो भी होगा वहां से प्लस फिफ्टीन डेज मिलेगा। तो सेशन खत्म होने तक आठ महीने के बाद मिलेगा, लेकिन अगर एजुकेशन ग्राउंड नहीं है तो फिर मैक्सिमम आठ महीने ही मिलेगा। इसके अलावा एक प्रोविजन और रेलवे बोर्ड ने रिसेंटली 2017 में निकाला है, when the ward of railway employee is studying ninth and eleventh class, retention of railway accommodation may be allowed on education ground to cover the current academic session and also the next academic session examination of the ward till the end of academic schooling session of the class 10th और 12th respectively plus 50 days. यानी नॉर्मली किसी भी बच्चे का, किसी भी कर्मचारी का बच्चा है जिस क्लास में पढ़ रहा है तो उसका लास्ट एग्जाम प्लस फिफ्टीन डेज मिलता है। लेकिन अगर बच्चा किसी भी कर्मचारी का नाइन्थ और इलेवंथ के बच्चों के लिए स्पेशल प्रोविजन रेलवे बोर्ड ने दिए हैं कि अगर बच्चा नाइन्थ और इलेवंथ में है तो बोर्ड के जो एग्जाम होते हैं टेंथ और ट्वेल्थ वहां तक उसको मिलेगा। तो बोर्ड का एग्जाम टेंथ का या ट्वेल्थ का जो लास्ट एग्जाम होता है वहां प्लस फिफ्टीन डेज तक मकान रोक सकता है अगर किसी कर्मचारी का बच्चा नाइन्थ में और इलेवंथ में है तो। Deput on deputation to RailTel corporation और आईआरसीटीसी, कोई कर्मचारी जो रेलटेल कॉर्पोरेशन में आईआरसीटीसी में काम कर रहा है तो यहाँ डीआरएम एडीआरएम को पावर नहीं दिया है, हेडक्वार्टर में पावर है। Full power on normal rent up to two months, beyond two months period is let down from time to time by the railway. तो यानी दो महीने तो मिल जाएगा आपको पीएचडी से, और बाद के जो पीरियड है वो जैसे time to time railway board letter निकालता है एक्सटेंशन के, उसका से बेनिफिट मिलेगा। और यहाँ रिमार्क्स में कहा गया है कि beyond two months IRCTC should pay should pay to the railway an amount equivalent to HRA admissible to the railway servant on deputation to IRCTC. तो दो, दो महीने के बाद जो होगा वो आईआरसीटीसी जो है रेलवे एम्प्लॉय को एचआरए के इक्विवेलेंट अमाउंट पे करेगा on deputation to IRCTC plus a flat rate of license fee prescribed by the railways. जो इसके अलावा जो फ्लैट रेट जो दिया है रेलवे ने जो प्रिस्क्राइब किया वो भी देगा। However normal license fee should be recovered from the employee. तो लेकिन नॉर्मल लाइसेंस फीस है वो रिकवरी करनी है, ये कहा गया इसमें। On transfer to new zonal railway, ये 2003 में कई जोनल रेलवे बने थे 2003-4 के अंदर, उसकी बात है। अभी जनरली जोनल रेलवे है नहीं, लेकिन जब जनरल रेलवे नए बनेंगे उसके लिए प्रोविजन दिया हुआ है कि कितना टाइम मिलेगा। तो जूनियर स्केल सीनियर स्केल को फुल पावर दिया हुआ है नॉर्मल रेंट में एक साल तक। किसी भी कर्मचारी का अगर किसी नए जोनल रेलवे में ट्रांसफर होता है, नए जोनल, ये जोन किसी इंटर रेलवे ट्रांसफर की बात नहीं हो रही है, ये जोनल रेलवे न्यू जोनल में जब जाता है वहां की बात हो रही है। उसमें जब उसको छोड़ा वहां से एक साल तक जो है नॉर्मल रेंट में पावर दी है जेजी को, सीनियर स्केल को, और आगे डीआरएम एडीआरएम को भी सेम ही पावर है, कोई नए नहीं है। इसके लिए कंडीशन बताइए कि certificate from an officer of the new zone not below the rank of SDGM that the staff posted have applied and registered for allotment of entitled category and that accommodation is not available in the new zones. एक सर्टिफिकेट देना पड़ेगा कर्मचारी को जो कि एसडीजीएम रैंक का होगा, यानी एसडीजीएम जनरली तो एसएजी ग्रेड ऑफिसर होते हैं, तो एसएजी ग्रेड यानी एडीआरएम डीआरएम जहां भी वहां का, वहां का या सीडब्ल्यूएम, तो एसएजी ग्रेड का ऑफिसर का एक सर्टिफिकेट लगेगा उसको कि उस कर्मचारी ने मकान के लिए अप्लाई कर दिया या उसका नेम रजिस्टर कर दिया है, जो भी उसके लिए एलिजिबल कैटेगरी है, टाइप टू का, टाइप टू, टाइप थ्री का, टाइप थ्री, टाइप फोर, जो भी क्वार्टर का उसको एंटाइटलमेंट है, और वहां पे अभी फिलहाल मकान अवेलेबल नहीं है, ये एक सर्टिफिकेट एसएजी ग्रेड ऑफिसर का चाहिए, तभी उसको इतना बेनिफिट मिलेगा।
मिसिंग रेलवे एम्प्लॉय जो कर्मचारी गुमशुदा होते हैं तो मैंने पहले वीडियो बताया हुआ है, कोई भी कर्मचारी अगर मिसिंग है, गुमशुदा है तो सबसे पहले आपको परिवार वालों को अगर नहीं मालूम है तो आप बताइए कि आपको एफआईआर करानी है, क्योंकि रेलवे में जितने भी बेनिफिट है, मिसिंग के अंदर बता दूँ आपको, एनपीएस टू ओपीएस का मामला होता है तो कर्मचारी के एनपीएस में तो उसको वाइफ को ओपीएस के बेनिफिट मिल जाते हैं, क्वार्टर रिटेंशन परमिशन मिलती है, सेटलमेंट ड्यूज छह महीने में रिलीज करने के आदेश है, सब कुछ मिलता है, सारे बेनिफिट सारे बेनिफिट एक काम के ऊपर मिलेगा कि उसने एफआईआर लॉन्च कराई कि नहीं कराई, और एफआईआर लॉन्च नहीं कराई तो ऑफिशियली हम उसको मिसिंग नहीं मानेंगे, उसको कुछ भी एक सिंगल बेनिफिट भी नहीं मिलेगा। तो मैं बता दूँ आपको, जैसे ही कोई कर्मचारी मिसिंग होता है तो एफआईआर लॉन्च करवाइए, आपके नजदीक में जो भी कर्मचारी काम करते हैं, अगर किस तरह मामला होता है तो उससे सारे बेनिफिट मिलेंगे। तो मिसिंग कर्मचारी के मामले में जो है आ, मकान रोकने की जो पावर है वो भी डीआरएम एडीआरएम एसएजी ग्रेड ऑफिसर को दी गई है। कितनी पावर है, जनरल डेथ के जैसी मिलती है इसमें भी। नॉर्मल बताया हो कि एफआईआर लॉन्च करने से, देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है on normal rent for a period of one year from the date of lodging FIR, यानी एफआईआर लॉन्च करने से की तारीख से एक साल तक नॉर्मल मिलेगा और फर्दर एक साल और मिलेगा अगर पुलिस अथॉरिटी ये सर्टिफिकेट देते हैं कि भाई एम्प्लॉय जो है वो नॉट ट्रेसेबल है। तो मिसिंग के केस में एफआईआर प्लीज जरूर लॉन्च करवाएँ अगर आपके किसी कर्मचारी जिसको जानते हैं वो अगर मिसिंग है तो, ताकि उसको रेलवे के जो भी बेनिफिट मिलते हैं वो दिए जा सके। रिटायरमेंट के केस में जो आपका रिटेंशन मिलता है वो फोर प्लस फोर मिलता है। तो इसमें कहा है जेजी और सीनियर स्केल ऑफिसर जो है इंडिपेंडेंट चार्ज है, full power up to four months normal flat rate of licence fee up to next four months on payment of double the normal rate on account of sickness. और स्कूल वाला जो है हट गया, अभी नया रूल जो पॉलिसी बनी है, अभी सिंपल कोई भी कर्मचारी रिटायरमेंट लेता है तो उसको फोर प्लस फोर यानी आठ महीने उसको जो है क्वार्टर रोक सकता है वो। फर्स्ट फोर मंथ जो होगा उसको नॉर्मल रेट लगेगा और नेक्स्ट फोर मंथ जो होंगे उसको डबल द नॉर्मल रेट, जो भी पहले लिया उसका दूना लगेगा। सब सिंपल कर दिया है। यही पावर डीआरएम एडीआरएम और हेडक्वार्टर में पीएचडी को दिए हुए हैं। अगर उसके बाद ही मकान नहीं खाली करता आठ महीने के बाद पर, उसके लिए कहा गया telescopic penal rent penal charges to be imposed on in case of unauthorised retention of railway quarter in the line of GPRA. तो इसके बाद रेलवे बोर्ड की पॉलिसी निकली है, जो मैं इन फ्यूचर कभी मौका मिला तो बोर्ड बताऊँगा, जिसमें काफी चालीस गुना तक आजकल जो रेंट रिकवरी करते हैं उसको काफी महँगा पड़ जाता है, कि लाखों में उसका आता है। तो अब से मैं आग्रह करूँगा कि जैसे ही आपका पीरियड खत्म होता है आप उसको इमीडिएटली खाली करके किसी किराए के मकान में चले जाइए, क्योंकि उसका जो अमाउंट है वो लाखों में मैंने निकलते देखा हुआ। एक मेरे यहाँ पे एक फैमिली थी जो शायद लेवल फोर या लेवल फाइव में एम्प्लॉय रिटायर हुआ था, उसको मकान खाली नहीं किया था, तो मुझे जहाँ तक याद है एक साल का ही शायद पंद्रह लाख रुपए उसका अमाउंट कैलकुलेट हुआ था। तो काफी बड़ा अमाउंट होता है एक साल के लिए भी अगर आप अनऑथराइज रखते हो तो।
एक साल या सॉरी अठारह महीने कुछ था उसका तो उसका पंद्रह लाख, लगभग लगभग एक लाख जैसा अमाउंट जो मुझे रफ आइडिया है तो काफ़ी बड़ा अमाउंट हो जाता है। तो बिल्कुल भी ये सजेस्टिव नहीं है कि आप Quarter खाली के लोग को जानकारी नहीं होती और मकान को कंटिन्यू करते हैं। तो मेरा ये सिर्फ़ आ, ये मैं सजेस्ट करूँगा कि अगर किसी का भी Quarter खाली जो पीरियड है उसके बाद बाद इमीडिएटली खाली करके प्राइवेट में चले जाओ वो सस्ता पड़ेगा आपको। रेलवे का काफ़ी महँगा पड़ता है। एफ़ के अंदर है death public retired on total medical incapacitated and CGA is in progress. Death case के मामले में या कोई कर्मचारी ये टोटल मेडिकल इनवैलिड यानी चिकित्सीय तौर पर अक्षम कर्मचारी जो होते हैं, जो पूरी तरह मेडिकली अनफिट हो जाते हैं, उसके मामले में 24 महीना जो है आपको, एक तो डेथ केस में जनरली इजीली सबको मालूम है कि आजकल क्वेश्चन में पूछा जाता है डेथ केस में 24 महीना होता है, लेकिन मेडिकल इनवैलिडेशन केस में लोग याद नहीं कर पाते हैं। ये अच्छा क्वेश्चन है एग्ज़ाम पूछने के लिए कि टोटल मेडिकल इनवैलिडेशन मामले में या इनकैपेसिटी मामले में कितना रिटेंशन मिलता है, तो इसमें भी चौबीस महीना मिलता है जैसे डेथ केस मिलता है, और ये भी नॉर्मल रेट मिलता है। जेजी और सीनियर स्किल ऑफिसर को पूरा पावर है। तो मैं बता दूँ आपको, अगर एक रफ कैलकुलेशन करेंगे तो जितने भी रिटेंशन है आपके, एक मिसिंग को छोड़ के और ये TRANSFER के मामले में टू मंथ्स के बाद के मामले को छोड़ के बाकी सभी मामले में जेजी को पावर दिया गया है। आप देखिए टू टू मंथ्स में दिखा हुआ है, ये फर्दर टू के बाद जो सिक्स मंथ यहाँ नहीं दिया गया, और मिसिंग को छोड़ दें तो बाकी जेजी को पावर काफी दिए गए हैं Quarter रिटेंशन के मामले में। तो डेथ केस में रिमार्क्स बता दूँ, इसमें कहा गया है कि in case of death full power up to 12 months on normal rent, further 12 months on normal rent provided that deceased and his dependent do not own a house at the place of posting. तो डेथ केस में जो है मामले में अगर 24 महीने की जो बात कही है उसकी कंडीशन है कि आपका खुद का मकान नहीं होना चाहिए, तो आपको 24 महीने मिलेंगे। अगर खुद का मकान है उसी शहर में जहाँ कर्मचारी रिटायर हुआ है तो सिर्फ आपको 12 महीने का ही मिलेगा रिटेंशन नॉर्मल रेंट पे। ड्यूरिंग लीव, छुट्टी के दिन में जिसमें ईओएल भी शामिल है, other than on medical ground for a period not exceeding 120 days, 120 दिन की से कम छुट्टी जिसमें मेडिकल लीव है एचएलएपी में सिक लीव के छोड़ के बाकी मामले में जो है डीआरएम एडीआरएम एसएजी ग्रेड को पावर है। और इसमें रिमार्क्स लिखा, officer will exercise the power of in respect of quarter in the pool control by them in respect of staff under their administrative control. जो कर्मचारी जिन अधिकारी ये इसका पावर का इस्तेमाल वो करेंगे जिनके अंडर वो काम करते हैं, स्टाफ काम करता है, और उनके पास एडमिनिस्ट्रेटिव Quarter का भी एडमिनिस्ट्रेटिव कंट्रोल है उस पूल का, वो डिसीजन लेंगे। 19 नंबर का पॉइंट बोलता है grant of daily allowance for halt in excess of 30 days. ये बड़ा अच्छा रूल है।
जो हमारा डेली अलाउंस जिसको हम टीए बोलते हैं, कोई भी कर्मचारी जो अपने हेडक्वार्टर से बियॉन्ड आठ किलोमीटर जाता है तो उसको हम डेली अलाउंस या टीए देते हैं। आठ, छह घंटे से कम अगर रहता है तो थर्टी परसेंट, छह से बारह घंटे के बीच में है तो हम उसको सेवेंटी परसेंट और बारह घंटे से ज़्यादा अगर एबसेंट रहता है बारह बजे से बारह बजे की रात्रि के मध्य की टाइम में तो उसको फुल डेली अलाउंस मिलता है। तो कोई भी कर्मचारी जब एक स्टेशन से बी स्टेशन गया, ए से बी गया तो बी स्टेशन पे अगर उसको हर तीस दिन से कम होता है तो तो जो normal sanctioning authority generally junior scale भी सैंक्शन कर देते हैं। हालाँकि मैंने देखा इसमें मिसिंग है अप टू थर्टी डेज़ का कोई पावर बताया ही नहीं इसके अंदर। हालाँकि यहाँ लिखा हुआ है junior scale senior scale power up to sixty days, यानी लेकिन लेस देन थर्टी डेज़ का कुछ बताया नहीं। मैं देख रहा था इसके अंदर कि अप टू किसी का दो दिन, पाँच दिन, दस दिन है तो वो कौन सैंक्शन करेगा वो कुछ बताया नहीं। लेकिन जनरली जो प्रैक्टिस में है वो है up to thirty days generally junior scale officer sanction कर देते हैं। और इसमें जो ये एसओपी जो बोल रहा है वो बोलता है more than excess thirty days, यानी इकतीसवें दिन से अप टू तीस दिन तक तो जूनियर स्केल कर रहे हैं इसमें, जो अभी यहाँ प्रैक्टिस में चल रहा है। तीस दिन के बाद किसको पावर है, तो इसमें selection grade J G senior scale independent in charge, तो जो आपके जेजी ऑफिसर होते हैं या Selection ग्रेड है या सीनियर स्केल ऑफिसर इंचार्ज है तो अप टू सिक्सटी डेज़ तक क्लेम कर सक, दे सकते हैं उसको, यानी इकतीस दिन से साठ दिन के बीच तक का क्लेम है, अप टू सिक्सटी डेज़ वो जेजी कर सकते हैं। साठ दिन के बाद फिर कोई पावर नहीं है, ठीक है। और साठ दिन से ज्यादा अगर है स्टे तो फिर आपको जो पावर है वो डीआरएम एडीआरएम के पास है। जो टी अगर किसी का कर्मचारी का सिक्सटी डेज़ से ज्यादा हो रहा है तो फिर अप टू वन एटी डेज़ जो है डीआरएम एडीआरएम को जाएँगे। मैं एक बार दोबारा समझाता हूँ। हाल्ट का मतलब होता है एक कर्मचारी मान लीजिए ए स्टेशन से बी स्टेशन गया और बी से फिर सी गया, सी से डी गया, तो दो अलग एग्जांपल है। एक कर्मचारी जो है मान लीजिए ए से बी गया और बी स्टेशन पे कंटिन्यू सिक्सटी डेज़ काम कर रहा है और सिक्सटी डेज़ के बाद आ गया, या मान लीजिए सिक्सटी फाइव डेज़ के बाद आया, सपोज समझने सिक्सटी फाइव डेज़ के, तो बी पे वो सिक्सटी फाइव डेज़ रहा। तो दूसरा जो एम्प्लॉय है वो ए स्टेशन से बी स्टेशन गया, वहाँ पे बीस दिन रहा, फिर बी से सी में गया, वहाँ बीस दिन रहा, और सी से फिर डी में गया, वहाँ वो पच्चीस दिन रहा, टोटल सिक्सटी फाइव हो गए। तो दोनों केस अलग है। इसका जो मेरा इंटरप्रिटेशन है कि एक ही स्टेशन पे जब आप तीस दिन से ज्यादा करते हैं तब ये बात आती है, लेकिन अगर तीस दिन से कम है, यानी ए एम्प्लॉय जो था वो कंटिन्यू बी स्टेशन पे सिक्सटी फाइव डेज रहा, तो ऐसे मामले में डीआरएम का अप्रूवल लगेगा, मोर देन सिक्सटी डेज आता है। लेकिन दूसरा एम्प्लॉय जो बी एम्प्लॉय है वो बीस दिन एक जगह, फिर बीस दिन, यानी उसने तीस दिन क्रॉस ही नहीं किया उसने, तो फिर उसका जो नॉर्मल जो जूनियर स्केल ऑफिसर है वो सैंक्शन कर सकता है। ये मेरा इंटरप्रिटेशन है, अलग लोग अलग अलग इंटरप्रिटेशन करते हैं हमारे रेलवे में, तो मैं कुछ बात नहीं करूँ। मेरा ये मानना है कि एक ही स्टेशन पे हाल्ट जो करता है आदमी उसको हम पकड़ेंगे, अलग अलग अगर हो रहा है काउंट उसको टोटल काउंट नहीं करना है, ये मेरा इंटरप्रिटेशन।
Sanction of mileage allowance, ये mileage allowance के बारे में कई लोग कंफ्यूज होते हैं कि mileage allowance क्या होता है। जैसे टीए को हम daily allowance बोलते हैं, ऐसे ही mileage allowance होता है जो कि बाय रोड जो दूरी तय की जाती है। कोई भी कर्मचारी जब बाय रोड व्हीकल से, खुद की बाइक हो, खुद का कार हो या ऑटो से जब जाता है एक, एक ड्यूटी पॉइंट से दूसरे ड्यूटी पॉइंट पे जब जाता है ड्यूटी कोई परफॉर्म करने के लिए, रेलवे में कई ड्यूटीज होती है जिसमें आपको बाय रोड जाना पड़ता है, तो उसमें जो क्लेम करता है ऑटो का, बाइक का, कार का जो फेयर क्लेम करते हैं उसको हम बोलते हैं mileage allowance. और उसके अंदर भी लिखा हुआ है कि फुल पावर दिया हुआ है जेजी, जेजी ऑफिसर जो भी अथॉरिटी है उसको फुल पावर दिया हुआ है इसमें, इसमें कोई कंडीशन नहीं है। और concurrence of finance is not, इसमें अकाउंट्स का भी आपको वेट करने की जरूरत नहीं है। इक्कीसवां पॉइंट बताया grant of HRA to staff who are posted station at which HRA is admissible. तो एचआरए देने के लिए किसी भी कर्मचारी को एचआरए देने के लिए जो पावर है वो जूनियर स्केल ऑफिसर को दिया हुआ है ग्रुप डी के लिए, और जेजी को सीनियर स्केल को दिया हुआ है, पूरा पावर दिया है। इसमें भी फाइनेंस कंकरेंस की आवश्यकता नहीं है। किसी भी कर्मचारी को एचआरए देने के लिए subject to the condition laid down in rule seven seven zero six of I S Indian Railway Establishment Code part two के अंदर 1706 पैरा में कुछ कंडीशन से मैं खोल देता हूँ यहाँ पे। ये कंडीशन है house rent allowance shall not be granted to railway employee if कि एचआरए किसको नहीं देना है, बताया गया है कि he does not incur any expenditure on rent for his accommodation, यानी एकोमोडेशन के लिए अगर कोई रेंट के ऊपर खर्चा नहीं करता है, यदि ही occupies accommodation provided by the government, सरकार के द्वारा दिया गया आवास में वो रहता है, he share government accommodation allotted rent fee to another government, किसी और कर्मचारी के साथ शेयरिंग किया हुआ है और उसके अलावा अपने पेरेंट्स के साथ रह रहा है, सिस्टर डॉटर के साथ रह रहा है, तो ये काफी सारी कंडीशन है। तो इस कंडीशन को अगर फुलफिल करता है तो उसको मिलेगा। ये डिटेल में आप दे सकते हैं 1706। अभी मैं समय का अभाव के लिए ज़्यादा डिटेल में नहीं बता रहा हूँ आपको, तो ये आपको फुलफिल करना है। यहाँ लिखा हुआ है कि 1706 कंडीशन जो बताइए उसको फुलफिल करेंगे तो एचआरए दिया जा सकता है। इसके लिए सक्षम अधिकारी बताया हुआ। अब लिखा हुआ है grant of house rent allowance in the event of non acceptance और surrender vacation of railway residential, यानी किसी कर्मचारी है उसको Quarter दिया है, उसने एक्सेप्ट ही नहीं किया, मना कर दिया है, या उसको ऑलरेडी Quarter था उसको उसने surrender जमा कर दिया है या वेकेट कर दिया, उसने खाली कर दिया है, ऐसे मामले में पावर जो है डीआरएम एडीआरएम एसएजी को दिए गए हैं। उसकी कंडीशन फाइनेंस कंकरेंस नेसेसरी बताया हुआ है। इसमें जो नोट इंपॉर्टेंट है, not admissible to employee for whom railway accommodation is specifically earmarked और to those employee who whose occupation of railway quarter is essential for easy accessibility during emergencies, efficient discharge of the duties. Railway quarter के मामले में हमारे तीन तरह के मामले आते हैं। एक तो कुछ कर्मचारी जैसे पीडब्ल्यू, एसएससी, पीवे वगैरह होते हैं, स्टेशन में स्टेशन मास्टर एसएस वगैरह होते हैं। अगर Quarter उनके लिए ईयरमार्क Quarter है तो उनको एचआरए मिलेगा नहीं, चाहे वो रहे नहीं रहे।
दूसरे रेलवे क्वार्टर के मामले एसेंशियल और स्टाफ और नॉन एसेंशियल स्टाफ होते हैं तो एसेंशियल स्टाफ के मामले में अगर उनके लिए क्वार्टर बने हुए हैं और रहना ज़रूरी है, जैसा इसमें बताया हुआ है इमरजेंसी के लिए। स्पेशली रोड साइड स्टेशन में जो क्वार्टर होते हैं उनके लिए बनाए जाते हैं ताकि वहाँ अवेलेबल रहें। तो जहाँ अगर एसेंशियल है रहना तो आपको एच नहीं मिलेगा, ये कहा गया है इसमें। 22 में कहा है to stop H R admissible under rules in the event of an employee refusing to accept the accommodation offered by railway. अगर किसी कर्मचारी को एच आर ए चल रहा था, उसको दिया जाता, क्योंकि इसके पास वहाँ पर उस प्लेस पे एडमिनिस्ट्रेशन कर्मचारी को क्वार्टर प्रोवाइड नहीं कर पा रहा था, ये शॉर्टेज थी क्वार्टर की, अब किसी वजह से क्वार्टर अवेलेबल हो गए हैं और एम्प्लॉय जो है वो मना कर रहा है कि नहीं लेना है तो ऐसे मामले में मकान स्टॉप करने के लिए एच आर स्टॉप करने के लिए जो पावर दिए हैं जेजी सीनियर स्केल ऑफिसर को दिया हुआ है, जूनियर स्केल ग्रुप डी के मामले में जूनियर स्केल को पावर दिया हुआ है, फाइनेंस कॉन्फ्रेंस की इसमें आवश्यकता नहीं। तेईस में ए में कहा गया है to permit accommodation of quarter upon resignation discharge. कोई कर्मचारी है रेजिग्नेशन के मामले में आपको मालूम है एक महीने का हम रिटेंशन रख सकते हैं क्वार्टर। रेजिग्नेशन, रिमूवल और डिसमिसल सभी मामले में कोई भी कर्मचारी अगर रिजाइन करता है या रिमूव तो एक महीना मैक्सिमम क्वार्टर को रख सकता है। उसके लिए जो पावर है जेजी को दिया हुआ है, सीनियर स्केल को फुल पावर दिया हुआ है और जूनियर स्केल ऑफिसर या को जो है एक महीना दिया हुआ है। एक जो ग्रुप डी स्टाफ होगा उसको जूनियर स्केल एक महीने के लिए अलाउ कर सकते हैं और लेवल टू एंड अबव के लिए सीनियर स्केल या जेजी अलाउ कर सकते हैं, एक महीना मैक्सिमम मिलेगा। ऑडिट अकाउंट कंकरेंस की इसमें आवश्यकता नहीं है और यही पावर डीआरएम एडीआरएम हायर को भी दिया हुआ है। <clears throat> बी में कहा है upon joint occupation as per extant rule and orders. अगर शेयरिंग का परमिशन देने के लिए इसमें बताया हुआ है जॉइंट ऑक्यूपेशन, दो कर्मचारी एक साथ एक ही मकान को अगर रहना चाहते हैं तो पहले तो एक को अलर्ट होगा, फिर दूसरा उससे जॉइंट ऑक्यूपेशन का परमिशन मांगेगा या शेयरिंग का परमिशन मांगेगा, तो वो किसका पावर है, वो जेजी सीनियर स्केल को फुल पावर दिया गया है और अकाउंट कंकरेंस की आवश्यकता नहीं है। तेईस का बी हो गया है। अब चौबीस का हम देखते हैं to sanction write off of irrecoverable personal advance और amount otherwise due from non-gazetted railway servant that is rent. कोई कर्मचारी है उसको पर्सनल कुछ चीजें एडवांस दिया हुआ है, कुछ रेंट ऐसी कुछ चीजें हैं जो उसके पर्सनल फायदे के लिए दिया गया, सैंक्शन किया हो, वो रिकवरी नहीं हो पा रही, उसको राइट ऑफ करना है यानी उसको माफ करना है, तो वो पावर जे ग्रेड ऑफिसर को तो नहीं है, डीआरएम एडीआरएम को पूरा पावर दिया है, वो माफ कर सकते हैं। लेकिन माफ करने के लिए जो कंडीशन है जो मैंने आपको बताई थी आपकी, आपको condition prescribed in para 1013 to 101 and IRM का जो मेरा पैरा आपको बताया था ये वाला 1013 टू 10, ये आपको फुलफिल होनी चाहिए, इसमें सारी कंडीशन आपको पढ़नी पड़ेगी, तो फुलफिल होने के बाद, बाद ही ये माफ किया जा सकता है एस ए जी के ऑफिसर के द्वारा।
अगला पच्चीसवा है चिल्ड्रन एजुकेशन अलाउंस की सैंक्शन के लिए किसको पावर दिया हुआ है? प्रहार कर्मचारी आजकल क्लेम करता है तो इसमें JG senior scale junior scale generally तो मैं देखता हूँ, हम लोग इसे साइन कराते हैं तो junior scale officer is competent to sanction children education allowance of any employee working in that unit. Account concurrence की आवश्यकता नहीं है इसके अंदर। अगला है to determine the rate of TA to an outsider attending department inquiry. तो जो टीए के जो रूल, रूल थे उसमें तो मैंने बताया था कि general up to thirty days junior scale officer sign करते हैं, लेकिन इसमें कहा गया है कि कोई कर्मचारी है जो कर्मचारी नहीं सॉरी बाहर का कोई व्यक्ति है जो रेलवे एम्प्लॉय नहीं है, वो किसी डिपार्टमेंटल इंक्वायरी में अटेंड कर रहा है तो उसका जो टीए का क्या अमाउंट देना उसको, हमारे तो रेट रेलवे एम्प्लॉय का तो ग्रेड के हिसाब से फिक्स है, लेकिन बाहर से जो व्यक्ति आ रहा है, कोई कम आ रहा है जो as a witness department inquiry में पार्टिसिपेट करने आ रहा है तो उसकी क्या रेट है, तो उसके लिए क्या पावर है, तो डीआरएम एसएजी ऑफिसर को पावर है। इसके बाद मैं एक रूल में बताता हूँ, इसमें कंडीशन लिखी है rule 1696 of Indian railway establishment को वॉल्यूम 2। तो वॉल्यूम 2 में ये अथॉरिटी बता दी है, मैंने निकाल के रखा हुआ है। When in a case not covered under rules 1694 to 1694, a person not being a servant of a union is required to attend any meeting of a commission of inquiry or a board or conference committee or a departmental inquiry convened under proper authority or is required to perform any public duty in a honorary capacity, he may be granted such traveling allowance as may be general or specific order be determined by the head of the department, divisional railway manager, with due regards to the such person's such person's position in the life. यानी कोई भी जो बाहरी व्यक्ति था उसका जो स्टेटस है उस स्टेटस के आधार पर मंडल रेल प्रबंधक या एचओडी जो है डिसाइड करेंगे उसको कितना डेली अलाउंस देना है। अगर उनको किसी भी प्रकार की इंक्वायरी में, कमीशन ऑफ इंक्वायरी या बोर्ड इंक्वायरी, कॉन्फ्रेंस कमेटी में या किसी डिपार्टमेंट इंक्वायरी में पार्टिसिपेट करना है, जिसको कि एक प्रॉपर अथॉरिटी जो है उसको ऑर्गेनाइज किया है, तो ऐसे मामले में जो अथॉरिटी पावर जो दिया है वो दिया है डीआरएम या एसएजी ऑफिसर या उसमें सबको दिया हुआ है, डीआरएम एडीआरएम सबको दिया हुआ है। अब हम CTG की बात करें, composite transfer grant sanction in respect of normal claim. जो नॉर्मल CTG क्लेम है, जो सर्विंग एम्प्लॉय का आपको मालूम है कि विद इन सिक्स मंथ क्लेम करना होता है, या रिमार्क्स में भी लिखा हुआ है CTG के लिए अकाउंट्स कंकरेंस की आवश्यकता नहीं है। In regard to serving employees generally after the transfer is order the personal effect shall be moved within six month. Personal effect shall be move का मतलब है जो आपका जो घर का सामान है वो आपको छह महीने के अंदर शिफ्ट करना है। इसमें एक डाउट लोगों को आता है कि कोई भी कर्मचारी होता है वो क्या सामान शिफ्ट करने के बाद ही CTG क्लेम करे, उसका बिल लगाए, तो रेलवे बोर्ड की जो पॉलिसी है सोलह नंबर चैप्टर उसमें कहा गया कि कोई जरूरत नहीं है, आपको सिर्फ एक जर्नी प्रूफ देना है। अगर आपने जर्नी प्रूफ दिया है that is sufficient for claim of CTG, यानी CTG क्लेम के लिए आपको जर्नी प्रूफ कुछ भी एक प्रूफ देते हैं कि मैंने वहाँ जर्नी कर ली है, आ, मैंने रिज्यूम कर लिया है, तो सफिशिएंट है, आपको सामान शिफ्ट करने का बिल देने की कोई जरूरत नहीं है।
ये एक पॉलिसी रेलवे बोर्ड की है तो आपको जो क्लेम करना है ट्रांसफ़र पे छह महीने के अंदर, यानी ट्रांसफ़र होने के विद इन सिक्स मंथ क्लेम करना है, ये रूल बोलता है। और सेकंड पॉइंट में कहा है for retired employees families of the retired oblique death employees in situation where personal effects were moved within one year तो नॉर्मल सर्विंग एम्प्लॉय जो होते हैं, उनके लिए पावर है कि छह महीने के अंदर क्लेम करना है और जो डेथ केस है रिटायरमेंट रिटायर्ड एम्प्लॉय हैं, सभी मामलों में आपको एक साल के अंदर क्लेम करना है। यानी सर्विंग के लिए छह महीना और रिटायर्ड डेथ जो भी मामले होते हैं, उनमें एक साल के अंदर क्लेम करना है। ये रूल है। पावर आपको जेजी सीनियर स्किल को पावर दिया है, वो सैंक्शन करेंगे। अब आता है सैंक्शन ऑफ़ बिलेटेड क्लेम्स यानी कोई क्लेम जो जैसे कहा है कि सर्विंग एम्प्लॉय को छह महीने में क्लेम करना है और डेथ और रिटायर के मामले में एक साल, लेकिन अगर कोई कर्मचारी विद इन सिक्स मंथ या एक साल में क्लेम नहीं कर पाया है तो सर्विंग का तो इसमें लिखा ही नहीं है इन्होंने, सिर्फ़ रिटायर वालों की बात की, डेथ की बात की है तो सर्विंग को तो आपको छह महीने में ही क्लेम करना आपका दूसरा ऑप्शन है नहीं। रिटायर्ड कर्मचारी के बारे में लिखा है for retire employees in situation where personal effects were moved beyond one year and up to two years वो कोई रिटायर एम्प्लॉय है, वो किसी वजह से एक साल में क्लेम नहीं कर पाया है तो एक साल से दो साल के बीच में अगर क्लेम करता है तो फिर वो जो पावर किसी को भी नहीं दी है देखिए नील नील नहीं लिखा हुआ है, ये मामला जाएगा सीधा power to be exercise by GM AGM only तो आपको जस्टिफिकेशन का क्लेम होना चाहिए कि डिले क्यों हुआ है और फिर उसको सैंक्शन करने की पावर जीएम एजीएम के पास है। In situation where personal effects were moved beyond two years railway board sanction is required और अब मान लीजिए किसी वजह से किसी रिटायर कर्मचारी के दो साल के अंदर भी क्लेम नहीं किया, दो साल के बाद क्लेम किया है तो फिर रेलवे बोर्ड जाएगा और वहाँ चूँकि मैंने आपको पहले बताया पैसा इन्वॉल्व होता है देने तो अकाउंट कंकरेंस की आवश्यकता है। In the event of death of a railway servant while in service where the personal effect were moved beyond one year up to two and half year तो रिटायरमेंट के केस में आपको मैक्सिमम दो साल है और दो साल के अंदर क्लेम करते हैं तो जीएम एजीएम तक रहेगा और दो साल के बाद आपका रेलवे बोर्ड जाएगा। लेकिन डेथ केस में आप ढाई साल तक क्लेम करते हो, वैसे तो आपको एक साल में क्लेम करना है, लेकिन अगर मान लीजिए आप एक साल में क्लेम नहीं करते तो up to two and half year claim करते हैं तो आपको मामला यहाँ पे भी जीएम एजीएम को जाएगा। अकाउंट कंकरेंस की इसमें ज़रूरत पड़ेगी। Family of deceased should have been permitted to retain railway quarter for a period of two years on तो ये ढाई साल की जो बेनिफिट है, सुविधा उसी को दी है जिसको कि कर्मचारी को दो साल मकान रुकने की अनुमति दी है, तभी आपको ढाई साल तक का बेनिफिट मिलेगा, अदरवाइज़ नहीं मिलेगा। In situation where personal effect were moved beyond two and half years railway board sanction is required अगर कोई फैमिली है डेथ के बाद उसने ढाई साल के अंदर भी क्लेम नहीं किया, उसके बाद क्लेम करती है तो फिर मामला रेलवे बोर्ड को भेजा जाएगा सैंक्शन के लिए। तो मैं इसी के साथ इस वीडियो को खत्म करता हूँ। आगे हम अगले वीडियो में आगे हम करेंगे। तो मैं उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आ रहे हैं। कमेंट्स के हिसाब से मुझे लग रहा है कि आप पसंद आ रहे हैं। सब्सक्रिप्शन अभी भी कम लोग कर रहे हैं। आपसे गुजारिश करूँगा कि मेरे वीडियो अगर सही में अच्छे लग रहे हैं तो आप सब्सक्राइब ज़रूर करें, हमको भी मोटिवेशन मिलता है। और कमेंट्स लाइक जैसे कर रहे हैं करते रहें। लाइक्स के लिए बहुत बहुत धन्यवाद, कमेंट्स के लिए भी बहुत बहुत धन्यवाद।